हेलो मित्रों, जय माता दी। मित्रों, मई का महीना मीन राशि वाले जातकों के लिए कैसा रहने वाला है आपको बताएंगे। एक से लेकर इकतीस मई का दिन आपके जीवन में, व्यापार में, करियर तथा लव लाइफ में कौन-कौन से सकारात्मक परिवर्तन होने वाले हैं। इस महीने कौन से कार्यों को करने के लिए आपका शुभ समय, शुभ दिनांक कौन सा रहने वाला है आपको बताएंगे। इस महीने आपका व्यापार कैसा रहेगा, करियर कैसा रहेगा और आपका लव लाइफ और आपके ग्रह गोचर में कौन-कौन से परिवर्तन होने वाले हैं आपको बताएंगे। सारी जानकारी विस्तार से आपको बताएंगे कि आपके जीवन में पैसों से जुड़ी आर्थिक तंगियों से आपको कब तक छुटकारा मिल सकते हैं। इस महीने वे कौन से उपाय करके आप अपने जीवन में काफ़ी ज़्यादा बदलाव कर सकते हैं और अपने आर्थिक स्थितियों को सुधार सकते हैं, आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से। उससे पहले ग्रहों के स्थितियों के बारे में जान लेते हैं। तो मई महीने में ग्रहों की स्थितियों में बड़ा उलटफेर होने जा रहा है। इस महीने शनि महाराज वक्री होने जा रहे हैं और इनके साथ ही मकर राशि भी गुरु में वक्री होंगे। मंगल कुंभ में आ रहे हैं और सूर्य भी राशि बदलकर वृष में पहुंच रहे हैं। ग्रहों की स्थितियों में मई का महीना आपके लिए बहुत ही खास रहने वाला है। ऐसे में जानते हैं मीन राशि वाले जातकों के लिए यह महीना कौन सी खुशखबरी को ला रहा है और कौन-कौन से उपायों को करना आपके लिए बेहतर साबित होंगे, आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से। वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। मित्रों, मई का महीना आपके लिए बहुत ही उत्तम साबित होंगे। शनि की सीधी दृष्टि आपके तीखे अनुभवों से मीठे फल की प्राप्ति होंगे और आंतरिक गुणों का प्रस्ताव होंगे। साथ में आप किसी अपनों से तनाव को दूर कर सकते हैं। लॉकडाउन में भी आपको सफलता की सुगंध का आनंद काफ़ी ज़्यादा मिलने वाला है। आपको सम्मान की प्राप्ति होंगे और किसी बात को लेकर आपको पुरस्कृत किया जा सकता है। आपको आध्यात्मिक एवं धार्मिक कार्यों में रुचि बढ़ाने की कोशिशों को लगातार करने होंगे। इस महीने आपको अपने काफ़ी ज़्यादा व्यापार करियर को लेकर अपने जीवन में कई प्रकार के सुनहरे अवसरों की प्राप्ति होंगे। आप अपने जीवन में पैसों से जुड़ी आर्थिक तंगियों से छुटकारा इस महीने पा सकते हैं। आपको बताना चाहेंगे कि आपको अपने आर्थिक पक्ष को मजबूत करने के मौके मिलेंगे और किसी महंगी वस्तु का क्रय विक्रय कर सकते हैं। मकान, वाहन इत्यादि से संबंधित आपकी चिंताओं का निवारण होंगे। सरकारी सर्विस के लिए आपका आवेदन करना सफलतादायक रहेंगे।
आपके नए अनुबंध की प्राप्ति होने के योग बन रहे हैं। आपको बताना चाहेंगे कि तीसरे सप्ताह से ग्रह गोचर में परिवर्तन से उतार चढ़ाव बढ़ सकते हैं, परंतु आठ और नौ तारीख जो हैं ये आपका बहुत ही शुभ रहेंगे। आप इन दो दिनों में किसी भी नए कार्य, नए व्यापार या फिर नई गतिविधि को कर सकते हैं। मीन राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि इस महीने आपको अपने ज़्यादा से ज़्यादा सफलता को प्राप्ति करने के लिए महत्वपूर्ण साबित होंगे। आपकी आमदनी निरंतर बढ़ती जा रही है और आपको अपने प्रयासों को अच्छा और सकारात्मक प्रवेश से लेने होंगे। आपको अपने व्यापार में कई प्रकार के सुनहरे अवसरों की प्राप्ति होंगे। आपके खर्चे इस महीने बढ़ सकते हैं, इसलिए आपको अपने खर्चों पर विशेष रूप से ध्यान देने होंगे। मई के महीने की शुरुआत में ही आपको नौकरी और बिजनेस संबंधी बदलाव देखने को मिल सकते हैं। इस महीने आपको मेहनत ज़्यादा करनी होंगे, कामकाज को लेकर एक से ज़्यादा योजनाएं बनाना होगा और आपको फ़ायदा भी मिलेंगे। इसी महीने आप वाहन खरीदारी या बिक्री खरीद कर सकते हैं। प्रॉपर्टी के मामलों को लेकर आपकी चिंता बनी रहेंगे। आप अपने परिवार और खुद को सेहतमंद महसूस कर सकोगे। आपको अपने व्यापार में लाभ के मौके मिल सकेंगे और मई का महीना मीन राशि वाले जातकों के लिए बहुत ही ज़्यादा शुभकारी, लाभकारी साबित होंगे। आपको अपने नए नए प्रोजेक्ट पर काम करने के मौके मिलेंगे। दफ्तर में आपका कद और ऊंचा होंगे, जिनसे आपके प्रतिष्ठा में वृद्धि होंगे। आप अपने कार्यों को करने में सफल रहेंगे। जो जातक नौकरी बदलने की सोच रहे हैं तो इस महीने आपको इससे बचने होंगे। व्यापारियों को अपने किसी जरूरी निर्णय लेनी पड़ सकती हैं और परिस्थितियों को देखते हुए आप सही निर्णय भी ले सकोगे। मित्रों, मीन राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि मई का महीना आपके लिए शुभ कार्य, बेहतरीन और काफ़ी ज़्यादा लाभ की आपको प्राप्ति करवाने वाला है। शनिदेव के ग्रह गोचर में होने वाले परिवर्तन के कारण आप काफ़ी ज़्यादा अपने आप को सफल और समृद्ध बना सकते हैं, जिनसे आपको भविष्य में लाभ के लिए पूरी उम्मीदें लग रही हैं। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगल।